मैं आपको कुछ ऐसी कीबोर्ड shortcut keys बताऊंगी जो कि अगर आप बिगिनर हैं, आप कंप्यूटर सीख रहे हैं या आप एक्सपर्ट होना चाहते हैं, बिगिनर लेवल से एडवांस लेवल पे पहुंचना चाहते हैं shortcut keys को सीखने में, ठीक है, keyboardshortcutkeys, तो आप शुरुआत कर सकते हैं। याद रखिए इन शॉर्ट 10 importantshortcutkeys को। ये मैंने एक कॉम्बिनेशन बनाया है जो डेस्कटॉप कंप्यूटर पे काम करते वक्त आपको काम आएगा। ये ऐसी 10 keyboardshortcutkeys हैं जो कि कॉम्बिनेशन है जब आप किसी भी एप्लीकेशन पे, सॉफ्टवेयर पे वर्क करते हैं, आप किसी for example M S Word हो गया, पावर पॉइंट हो गया या कोई वेब ब्राउज़र हो गया, ठीक है, या आप डेस्कटॉप पे वर्क कर रहे हैं, आप ऑपरेटिंग सिस्टम को कंट्रोल कर रहे हैं, तो ऐसे डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशंस में ये सारी shortcut keys आपको पता होनी चाहिए। Okay, so let's start with the first one, control plus C, control plus C, control plus X, ये हमारी सेकेंड keyboard shortcut की है। And third one is control plus V. अब इन तीनों का यूज़ हम एक साथ करते हैं किस चीज़ के लिए? जब भी हमें कंप्यूटर में काम करते वक्त कोई भी कंटेंट, कोई भी ऑब्जेक्ट, कोई भी file, folder, icon, a piece of text, आपने कुछ टाइप किया, उस टेक्स्ट को, उस वर्ड को, उस सेंटेंस को आपको या तो कॉपी करना है। कॉपी का मतलब होता है डुप्लीकेट बनाना, ठीक है, आपको कॉपी करना है और किसी कंप्यूटर की किसी और लोकेशन पे उसे पेस्ट करना है, ठीक। तो कंट्रोल सी से हम क्या करते हैं, हम कॉपी जनरेट करते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट की, तो हमें कंट्रोल और सी साथ में प्रेस करना होता है। अब दूसरी की है कंट्रोल प्लस एक्स, इसका काम होता है किसी भी ऑब्जेक्ट को मूव कराना, मूव यानी कट कर देना। तो जो ओरिजिनल हमारा ऑब्जेक्ट है वो अपनी ओरिजिनल लोकेशन से कट होकर, मूव होकर हम उसे किसी और लोकेशन पे या सेम लोकेशन पे फिर से पेस्ट कर सकते हैं। तो ये काम आता है हमारा मूव करने या कट करने के। हमारी तीसरी शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस वी। कॉपी किया हुआ कंटेंट या मूव कट किया हुआ कंटेंट हमें पेस्ट करना ही है, उसके लिए शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस वी। तो ये हमारा किसी भी ऑब्जेक्ट को कॉपी या कट करने के बाद पेस्ट करने के काम आता है। आ, नेक्स्ट जो तीन shortcut keys हैं ये हमारे काम आती हैं जब भी हम किसी एप्लीकेशन में वर्क करते हैं, चाहे वो कोई मल्टीमीडिया एप्लीकेशन हो, कोई वर्ड प्रोसेसिंग एप्लीकेशन हो। Control plus O, control plus O कोई भी फ़ाइल जो हमने ऑलरेडी वर्क करके उस सॉफ्टवेयर के थ्रू कंप्यूटर में सेव की है, हमें दोबारा खोलनी है ताकि हम उस पर कोई और एडिटिंग या फॉर्मेटिंग या अपना काम कर सकें। तो हम एग्जिस्टिंग फ़ाइल जो सेव है उसको दोबारा ओपन करने के लिए कंट्रोल ओ को यूज़ करते हैं। पांचवी हमारी की है control plus S. Control plus S काम आता है जब भी हम अपना वर्क करते टाइम, चाहे टाइपिंग हो, एडिटिंग हो, डिज़ाइनिंग हो, किसी भी सॉफ्टवेयर में, तो अपनी प्रोग्रेस को सेव करने के लिए हम कंट्रोल एस का यूज़ करते हैं। तो ये हमारे किस काम आता है? हमारे वर्क को सेव करने के लिए। छठी शॉर्टकट की है control plus N. N new, यानी कि मान लीजिए आप एम एस वर्ड में काम कर रहे हैं, आपको एक न्यू पेज ओपन करना है अपना वर्क और वर्क करने के लिए या फिर फिर से अपनी फ़ाइल बनाने के लिए। तो किसी भी डॉक्यूमेंट में जब आपको एक नई फ़ाइल, न्यू पेज ओपन करना होता है तो हम कंट्रोल एन को यूज़ करते हैं। बाकी की जो चार शॉर्टकट कीज़ हैं ये फंक्शन कीज़ के साथ वर्क करती हैं या ये फंक्शन कीज़ shortcut keys हैं। फंक्शन कीज़ कीबोर्ड में जो सबसे पहली कॉलम है वो हमारी फंक्शन कीज़ के लिए डेडिकेटेड है, F one, F two, F three. Okay, F five जब हम प्रेस करते हैं, इसको सबसे पहले जान लीजिए कहाँ प्रेस करते हैं, डेस्कटॉप स्क्रीन पे, जहाँ हमारे सारे आइकन्स होते हैं। कोई भी छोटा सा चेंज करने के बाद, काम करने के बाद अगर हम रिफ़्रेश करना चाहते हैं कंप्यूटर को, तो हम एफ फाइव को यूज़ कर सकते हैं। हमें इसको सिंगल ही दबाना होता है। किसी भी फाइल को रीनेम करने के लिए, ठीक है, अगर हमें रीनेम करना है किसी भी फाइल को, आइकन को, फोल्डर को, तो उस आइकन पे, फाइल पे या फोल्डर पे एक सिंगल क्लिक करने के बाद हमें एफ टू प्रेस करना है तो कर्सर ब्लिंक होने लगता है, जिसका मतलब है हम एक नया नेम टाइप कर सकते हैं। अगली शॉर्टकट की है एफ इलेवन। ये यूज़फुल है जब हम किसी वेब ब्राउज़र में वर्क कर रहे हैं, वेब ब्राउज़र की विंडो को हमें फुल्ली एक्सपैंड करना है, यानी कि पूरा उसे हमें पूरा ओपन करना है, पूरा देखना है। जैसे कोई स्लाइड शो चलता है या कोई मूवी चलती है जिसमें टाइटल बार ना हो, मेन्यू बार ना हो, कुछ भी हमें स्क्रॉल बार ना दिखे, हमें कोई भी एक्स्ट्रा कंपोनेंट ना दिखे और अपनी पूरी विंडो फुल ओपन हो जाए, उसके लिए हम एफ इलेवन प्रेस कर सकते हैं to expand window size of browser.
किसी भी वेब वेब ब्राउज़र में ये काम करती है। अगली है alt plus F four. Alt plus F four बहुत ही काम की शॉर्टकट की है जो आपको याद होनी चाहिए। अगर आपको क्विकली कोई भी एप्लीकेशन, कोई भी सॉफ्टवेयर या कोई भी सॉफ्टवेयर ओपन नहीं भी है, आपको अपने कंप्यूटर को शट डाउन करना है, तो आल्ट एफ फोर ये दो कीज़ का कॉम्बिनेशन जब हम प्रेस करते हैं तो अगर कोई एप्लीकेशन या कोई सॉफ्टवेयर ओपन है तो वो पहले क्लोज़ हो जाएगा, और अगर कोई कोई भी एप्लीकेशन ओपन नहीं है, कोई भी सॉफ्टवेयर ओपन नहीं है और हम आल्ट एफ फोर को प्रेस कर देते हैं तो विंडो शट डाउन होने लगेगा। टू क्लोज एनी ऐप। तो ये थी दस शॉर्टकट कीज़ जो आपके बहुत काम आ सकती हैं।